हज़ारों मोटिवेशनल वीडियोस देख लो, बट जब तक अंदर से वो आग नहीं आएगी ना कि भाई मुझे टॉप करना है, मुझे इस बार तो पक्का 95 से ऊपर लाने हैं, तो कोई काम नहीं आने वाला। अंदर से आनी चाहिए वो जील, वो पैशन, वो मोटिवेशन अंदर से आएगी। जब तक अंदर की आग नहीं बाहर आएगी तो तो काम नहीं चलेगा। Hello everyone, welcome to Doubtnut. Doubtnut में सभी प्यारे प्यारे बच्चों का स्वागत है। क्या हाल चाल, व्हाट्सअप? आई होप आप सब लोग एकदम ठीक हो। यार मेरे पास ना बहुत दिनों से कमेंट्स में, मैसेजेस में, पर्सनल चैट्स में एक चीज़ आ रही है कि मैम एग्जाम स्ट्रैटेजी बता दो, मैम पंद्रह दिन रह गए, मैम बीस दिन रह गए, एग्जाम में क्या क्या करें, कैसे करें। और ये चीज़ सही भी है, मतलब एग्जाम से पहले ये वाला ना टेंशन आ जाता है, आना तो मतलब चाहिए भी, तभी पेपर अच्छा जाएगा। तो तुमने बहुत सारी वीडियोस देखी होंगी कि एग्ज़ाम स्ट्रैटेजी क्या है, पंद्रह दिन में क्या करना चाहिए, दस दिन पहले क्या करूं, एग्ज़ाम से एक दिन पहले क्या करूं। तो ये सारी चीज़ें आज हम लोग कवर करेंगे, बट एक अलग तरीके से। तो बच्चों मेरा नाम है Radhika Sehgal and I am your English educator. अब जब बात आती है ना कि मैम एग्ज़ाम स्ट्रैटेजी की ना मोटिवेशनल वीडियोस बहुत देख लिया हमने, बट असर नहीं हो रहा। एक दिन करते हैं हम लोग कि हाँ आज तो पक्का पूरा दिन पढ़ूंगा, बट अगले दिन फिर लगता है कि मतलब मोटिवेशन नहीं आ रही है मैम। और तुम देखोगे मैं ना मैसेजेस लिख कर लाई हूँ जो मुझे बच्चे बोल रहे हैं, क्या क्या बोल रहे हैं, यार पढ़ूँ तो क्या पढ़ूँ, कहाँ से शुरू करूँ, मोटिवेशन ही नहीं आ रही है, बस पास हो जाओ मैम, इतना पढ़ा दो। और मैम एक रात पहले पढ़ूंगा तो काम चल जाएगा क्या? यार एक बात बताओ, तुम मतलब तुम इतने बड़े हो गए हो, तुमको सीरियसली ये लग रहा है कि तुम ये सवाल पूछोगे इस टाइम पे? बोर्ड एग्जाम से भाई, बोर्ड एग्जाम से। और तुम देख लो एक चीज़ बहुत ध्यान से सुनना, आप लोग अपनी मोटिवेशन ना अंदर से लाएं। वीडियोस तो बहुत मिल जाएंगी, मैं भी दे रही हूँ, बाकी दस लोग और दे रहे हैं, और मोटिवेशन की कमी नहीं है यार लोगों में, देने को तो कोई भी दे देगा, बट तुमको अपने अंदर से पूछना है कि यार मुझे करना क्या है, मेरा एंड गोल क्या है, मुझे टॉप मारना है, मुझे बस पास होना है। पास होने के लिए तो भाई मैराथन अटेंड कर लो, पास हो जाओगे, राइटिंग सेक्शन के थ्रू, अनसीन पैसेज के थ्रू पास हो जाओगे, बट पास होना है, सत्तर लाने हैं या फिर पचानवे लाने हैं, तुम्हारी चॉइस है, that's your choice only. So आज हम लोग इस बारे में बात करेंगे कि एग्ज़ाम का पैटर्न क्या है, कितने टाइम के लिए कितना कुछ पढ़ना है, कौन से सब्जेक्ट पे कितना फोकस करना है। मैं इंग्लिश टीचर हूँ तो मैं इंग्लिश के बारे में ज़्यादा बात करूँगी, बाकी सब्जेक्ट्स के लिए नहीं। तो ये हमारा पेपर पैटर्न है। पेपर पैटर्न में ध्यान से देखो कि सबसे ज़्यादा स्कोरिंग पॉइंट कौन सा है, लिटरेचर है। सबसे ज़्यादा पॉइंट किस में मिल जाएंगे आपको, लिटरेचर में। तो क्या करना है यार, हमको लिटरेचर की तैयारी इतनी स्ट्रॉन्ग करनी है कि हम लोग चाहें ये अगर एक दो नंबर कटवा कर आ भी जाएं तो यहाँ पर आधा नंबर भी नहीं कटना चाहिए, अपने हाथ में है ये। उसके बाद राइटिंग और ग्रामर, रीडिंग, टोटल चालीस नंबर हमारी आ जाएंगे इस वाले सेक्शन को मिलाकर, ठीक है, 40 नंबर का हमारा एग्जाम हो जाएगा। उसके बाद हमारा क्या आ जाता है कि हमारी डेट शीट क्या है, क्या है हमारी डेट शीट, वो हम लोगों को समझनी है। 27 अप्रैल, कुछ ही दिन बचे हैं, कुछ ही दिन, 10 12 15 दिन मैक्स टू मैक्स। आपका 27 को पेपर है, तो मेक श्योर कि आप लोग 27 से पहले का टाइम टेबल पूरा तैयार रखेंगे। मुझे 25 की रात तक क्या क्या पढ़ना है। 26 तो सिर्फ इंग्लिश ही को दोगे ना, 26 तक तो आप लोग इंग्लिश को पढ़ोगे, उसके बाद मत पढ़ना, बट 26 तक के लिए बी श्योर कि आप लोग इंग्लिश का टाइम टेबल बना लें। कोई भी डाउट आए कमेंट सेक्शन में साथ साथ पूछते जाना। तो भाई 27 तक का तो हम लोगों को पता है कि हम लोगों को सारे सब्जेक्ट्स पढ़ने हैं, बट 26 को तो इंग्लिश ही पढ़ोगे और रोज़ रोज़ एक घंटा इंग्लिश को देना पड़ेगा। बट स्ट्रैटेजी क्या रहेगी? स्ट्रैटेजी में सबसे ज़्यादा दिक्कत आती है कि मैम एक घंटा दूँ, डेढ़ घंटा, दो घंटा, तीन घंटा, और मैम मैं ना रोज़ 15 मिनट मोटिवेशनल वीडियो देखता हूँ, बट हो नहीं पा रहा कुछ। यार एक चीज़ मैंने शुरुआत में भी समझाई थी, अभी दोबारा समझा रही हूँ कि मोटिवेशन अंदर से लानी है कि तुम्हारा गोल क्या है। भाई पड़ोसन की बेटी टॉप मार जाएगी ना, तुमको दुख बहुत होगा, क्योंकि उसने स्ट्रैटेजी बनाई थी कि मेरे को क्या करना है, तुम बस उसको देखते रह गए। इन चक्करों में मत पढ़ो, पढ़ लो इस वक्त। इस वक्त पढ़ लोगे ना, आगे जाकर खुशी होगी बहुत ज़्यादा कि हाँ मैं पढ़ लिया था इसीलिए मैं अब टॉप कर चुका हूँ। आगे वाले टाइम के लिए सोच कर आगे के लिए प्रिपेयर करना है। अब यार हम लोगों की ना प्रॉब्लम ये है कि हम भाषण ना बहुत अच्छे से लेते हैं, देते भी हैं, और ये फैक्ट है, कोई दिक्कत नहीं है इसमें, मैं बहुत ऑनेस्टली चीज़ें बता रही हूँ, क्योंकि यार तुम्हारी एज से तो आ चुकी हूँ ना, तुम्हारी एज से आ चुकी हूँ। हमको लगता है कि यार हम लोग ना 20 मिनट पढ़ेंगे, उसके बाद हम लोग पूरा 20 मिनट के बाद का अच्छे से कॉन्टिन्यूस स्टडी चलेगी 3 घंटे तक। 20 मिनट बाद क्या होता है, 20 मिनट बाद ये होता है। तो एक काम करो, अगर तुमको लगता है कि मैम मुझे ना ये सब्जेक्ट बहुत बोरिंग लग रहा है, ये सारे सब्जेक्ट्स के लिए बोल रही हूँ, इसमें मुझे नींद आ जाती है, तो एक काम करो, 25 मिनट पढ़ो, 5-10 मिनट का ब्रेक लेके फिर से 25 मिनट पढ़ो, ऐसा 4 बार करो। इसको पोमोदोरो टेक्निक बोला जाता है। 25-25 मिनट के ब्रेक्स ले, 25-25 मिनट के गैप में पढ़ते रहो। 25 मिनट पढ़े, 5-10 मिनट का गैप लिया, फिर 25 मिनट, फिर 5-10 मिनट, फिर 25 मिनट। इसके हिसाब से पढ़ोगे तो नींद भी नहीं आएगी और सारा कंसंट्रेशन बना रहेगा। और अब भी अगर 3 घंटे कॉन्टिन्यूसली बैठने की आदत नहीं बनी तो बोर्ड एग्जाम्स में लिख नहीं पाओगे। तुमको 3 घंटे हॉल में बैठकर पेपर लिखना होता है और वो लिखते लिखते ना टाइम ऐसे ही निकल जाता है, पता नहीं चलता। सो मेक श्योर कि क्या करो, आप लोग वो पूरा का पूरा 90 मिनट्स का पेपर करके आओ। ये नहीं करना कि भाई मैं थक गया, मेरे को दिमाग नहीं चल रहा है, मेरे को आलस आ रहा है, नींद आ रही है। ये करोगे तो मार्क्स कट जाएंगे, कुछ भी नहीं मिलने वाला है।
दूसरा है कि मम्मी मैं ना मोबाइल यूज़ नहीं करूँगा। यार कीपैड वाले फ़ोन के टाइम में जी रहे थे हम लोग, तुमसे तो बहुत ज़्यादा कम रिसोर्सेज थे हमारे पास। वो कीपैड वाला फ़ोन होता था जिसमें मैसेजेस करते करते एक दिन लग जाता था, आधी बारी नेट कनेक्शन नहीं होता था, आधी बारी हमारे पास डेटा नहीं होता था, बहुत प्रॉब्लम्स थी उस टाइम में। हम लोगों ने भी एग्जाम्स दिए थे। तो तुम लोग फ़ोन का तो बहाना दो मत कि यार यूट्यूब पे क्लास अटेंड कर रहा हूँ, यूट्यूब पे ये देख रहा हूँ, इंस्टाग्राम पे ये कर रहा हूँ। मोबाइल का स्लॉट बना लो, आज से मोबाइल यूज़ नहीं करूँगा, इसको ना सिर्फ बोलने के लिए मीम मत बनाओ। मेक श्योर कि आप लोग मोबाइल का एक स्लॉट फिक्स कर लें कि हाँ मैं अब से सोशल मीडिया जो ऐप्स है हमारा इंस्टाग्राम, यूट्यूब हो गया, यूट्यूब पे आपको बेकार की चीज़ें देखने से अच्छा पढ़ाई का देखो तो फ़र्क पड़ता है। बट अगर आप लोग इंस्टाग्राम पे रील्स देख रहे हो, अरे इसका भी ब्याह हो गया, अरे भाई इसकी भी शादी हो गई, अरे भाई इसका बर्थडे है, ये सारी चीज़ें देखोगे तो टाइम वेस्ट होगा। मोबाइल का स्लॉट बनाओ, आधे घंटे से ज़्यादा सोशल मीडिया पे नहीं जाना है। अरे होने दो जिसकी शादी हो रही है भाई, तुम्हारे बोर्ड एग्जाम्स हैं, उसके नहीं हैं। सो मेक श्योर कि इस चीज़ को आप लोग फॉलो ना करें कि बस ये मीम कंटेंट ना बनकर रह जाए, इसको एक्चुअल में ना दिमाग में बैठा लो कि भाई मुझे सच में मोबाइल को उतना यूज़ नहीं करना है। अब आ जाते हैं पेपर पैटर्न पे। ये हमारा पेपर पैटर्न है, है ना। पेपर पैटर्न में हम लोगों को सबसे ज़्यादा दिक्कत आती है या तो इस पे या फिर इस पे। ग्रामर में हम लोगों के पास ऑप्शंस भी होते हैं तब भी हम अटक जाते हैं क्योंकि हमारे बेसिक्स उतने शायद क्लियर नहीं हैं। सो, क्या करना है, ग्रामर और लिटरेचर को मिला के रोज़ का डेढ़ घंटा दे दो। अगर आपकी इंग्लिश वीक है डेढ़ घंटा दे दो। कॉम्प्रीहेंशन में मैं अभी आपको समझाती हूँ कि कैसे कितने सॉल्व करने हैं कि एग्जाम से पहले आप लोग प्रो हो जाओ। परफेक्शन चाहिए ना भाई अपने को, क्या चाहिए? परफेक्शन चाहिए। अब आ जाता है कि यार मैं ना सबसे पहले क्या पढ़ूंगा, अपना वीक सब्जेक्ट पढ़ूंगा। सबसे पहले वीक सब्जेक्ट और पूरा महीना निकाल दूंगा वीक सब्जेक्ट पे। नो ब्रो, ये नहीं करना है। आपको क्या करना है, आप लोगों को पूरा महीना नहीं देना है, बस उसको प्रायोरिटी बनानी है। ऐसा नहीं करना कि वीक सब्जेक्ट के चक्कर में आपके जो स्ट्रॉन्ग सब्जेक्ट्स हैं उनको भी आप छोड़ दो कि भाई ये तो मैं कॉन्फिडेंस में ले रहा हूँ। मान लो मेरी इंग्लिश अच्छी थी तो मैं इंग्लिश को कम टाइम देती थी, बट मुझे पता था कि मेरे को उसको टाइम तो देना है ना। मान लो आपका मैथ्स वीक है तो मैथ्स को आपने एक या दो घंटे दे दिए और इंग्लिश को आप लोगों ने सिर्फ एक घंटा दिया, बट एक घंटा देना है। ये नहीं करना कि इसको दिया ही नहीं। Do not study new things on the day of exam. अब ये होता है दोस्तों का प्रेशर, सुबह सुबह फ़ोन करते ही कि भाई तूने पढ़ लिया था, ये ये पढ़ लिया, और तुमको अचानक से याद आता ओ my goodness मैं तो ये भूल गया।
दोस्तों से थोड़ा सा कांटेक्ट अभी कम कर दो, ठीक है। बोर्ड एग्जाम्स में ट्रस्ट मी, दोस्त के मार्क्स अगर तुम्हारे नहीं आए ना, तुमको रिग्रेट होगा, दिखा भी नहीं पाओगे, बट वो रिग्रेट होता है कि यार उसने तो मार्क्स ले लिए, मैं क्यों नहीं ला पाया। और अगर तुम्हारे दोस्त के मार्क्स कम आए तो उतना फ़र्क नहीं पड़ेगा तुमको, तुमको दुख होगा, बट ऑपोजिट केस भी हो सकता है। तो मेक श्योर कि दोस्तों के चक्करों में ना थोड़े दिन मत पड़ो। I know दोस्ती यारी बहुत इंपॉर्टेंट होती है, ट्रस्ट भी बहुत इंपॉर्टेंट होती है, मैं कह रही हूँ, बट अभी छोड़ दो थोड़े दिन के लिए, थोड़ा सा कांटेक्ट कम करो। जितना खुद पे फोकस करोगे, सेल्फ स्टडी पे फोकस करोगे, उतना तुम्हारा फ़ायदा है। तो एग्ज़ाम की सुबह सुबह किसी से बात नहीं करनी, तूने इतना पढ़ा, तूने इतना पढ़ा, तूने ये कर लिया, तूने वो कर लिया, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा उससे, not even a single percent. तुमने कितना किया, उसने कितना किया, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि अल्टीमेटली भाई वो किसी और क्लासरूम में होगा, तुम किसी और क्लासरूम में, फ़र्क तो है ना, साथ साथ तो नहीं बैठोगे ना चीटिंग करने के लिए। सो मेक श्योर कि ये चीज़ नहीं करनी कि एग्जाम के सुबह सुबह किसी से बात करो, भाई ये वाला बता दे, वो वाला बता दे, मैंने ये नहीं किया, तूने ये नहीं किया, ठीक है। अब हमारा ये मैंने स्टडी बनाया है, स्टडी टाइम टेबल बोल सकते हैं, ये मैंने अपने हिसाब से बनाया है कि मतलब जितना मैं करती थी अपने टाइम पे, क्योंकि मेरे वीक सब्जेक्ट्स अलग थे और मेरे स्ट्रॉन्ग सब्जेक्ट्स अलग थे। अब इसको तुम लोग अपने हिसाब से बांट सकते हो। अभी तुम्हारा ऑफ चल रहा होगा क्योंकि छुट्टियां दे देते हैं स्टडी के लिए, सेल्फ स्टडी। तो इंग्लिश में डेढ़ घंटा दे सकते हो, इंग्लिश में डेढ़ घंटा, मैथ्स में मैं दो घंटे से तीन घंटे कर देती थी क्योंकि मैथ्स में टाइम बहुत लगता है। एक उस पर प्रॉब्लम पर अटक गए तो आप लोग आगे पर जाने से पहले सोच लो कि यार यह गलती से एग्जाम में आ गया तो, तो इसीलिए करना है। सोशल साइंस डेढ़ घंटा, हिंदी एक घंटा, साइंस डेढ़ घंटा। आप लोग इसको तीन तक भी लेके जा सकते हो, आपकी मर्जी है, ठीक है, आपकी मर्जी है कि आपको कितने टाइम तक इसको खींचना है। ये आप लोग अपने हिसाब से मॉडिफाई करो, बट कर लो। ये सिर्फ दीवार पे चिपकाने के लिए नहीं है, आधे टाइम टेबल तो बनते ही दीवार पे चिपकाने के लिए है। दीवार पे चिपक गया, ख़त्म, अब तो मेरी कोई जिम्मेदारी नहीं है भाई, अब मेरी क्या जिम्मेदारी है। सो मेक श्योर कि आप लोग सभी सब्जेक्ट्स को टाइम दें, जो वीक है उसको ज़्यादा टाइम दें, जिसका सिलेबस बहुत ज़्यादा है उसको ज़्यादा टाइम दो, पर दे दो टाइम यार। मैं बहुत ज़्यादा फोकस इसलिए कर रही हूँ क्योंकि मैंने अपने बराबर वालों को देखा है एंड में रिग्रेट करते हुए कि काश मैं उस टाइम पढ़ लेता। वो काश तुम्हारे लिए नहीं चाह रही हूँ कि तुम लोग वो काश लेकर आओ। अब जितना भी आप लोग एक हफ्ते में पढ़ो ना, संडे तुमको मिलता है, संडे हम सबको मिलता है, है ना? तो संडे को आप लोगों को क्या करना है, जितना एक हफ्ते में पूरा पढ़ा है, पूरा पढ़ लिया एक हफ्ते में जितना भी, वो संडे को दोबारा से गो थ्रू करो, रिवाइज करो, ताकि आप लोग ब्रश अप कर सको यहाँ पर जो भी आपने पढ़ा है। क्या करते हैं हम लोग, जब भी हम लोग केक बनाते हैं उस पर आइसिंग दो तीन बार कर देते हैं ना कि भाई केक बहुत बढ़िया दिखना चाहिए, तो आपके दिमाग में जो मेमोरी है उसको दोबारा से ब्रश अप करो ताकि जो कचरा है वो हट जाए और क्रीमी लेयर बनी रहे। सारे सब्जेक्ट्स के लिए कह रही हूँ, सिर्फ इंग्लिश के लिए नहीं कह रही हूँ। अब आ जाते एग्जाम स्ट्रैटेजी पे। यार बहुत मोटिवेशन दे दी मैम, बहुत सारा ये बता दिया वो बता दिया, बट अब स्ट्रैटेजी तो बताओ। इतनी देर से स्ट्रैटेजी ही बता रही थी, इट्स जस्ट करना क्या है, कैसे करना है वो बता सकती हूँ। करना तो तुमको ही है, मैं किसी के घर आकर नहीं पढ़ा सकती ना। तुम्हारे अंदर से आएगा कि मुझे कितने मार्क्स लाने हैं। अगर 95 लाने हैं तो वीडियो को पूरा देख लो। अगर 95 सच में लाने हैं, प्रैक्टिकल की तो बात ही अलग है ना यार, 95 परसेंटेज की बात कर रही हूँ मैं, कहीं सोचो कि मैम सिर्फ आप अपने सब्जेक्ट की बात कर रहे हो, मैं ओवरऑल परसेंटेज की बात कर रही हूँ। अगर आप लोगों को टॉप मारना ही है तो ढंग से फॉलो करना है इसको। पहला है हमारा सेवेंथ डे रिविजन। मैं बता चुकी हूँ, पूरा एक हफ्ता पढ़ाई करी, एक हफ्ता पढ़ाई करने के बाद seventh day revision plan follow करो। सातवें दिन पे संडे को सारी चीज़ों को रिवाइज करो, सो फिर रिवाइज करो, फिर आराम से रिलैक्स करो। छः सात बजे तक पढ़ाई कर लो पूरे दिन संडे को, उसके बाद आप रिलैक्स कर सकते हो। डोंट बी मल्टीटास्कर यार। राधा मटर छील दे बेटा, पढ़ लियो ना साथ साथ, थोड़ी देर मटर छील लेके क्या चला जाएगा। चल शाम जा, जल्दी से जाकर मार्केट से आधा किलो आटा ले आ, चावल ले आ। और बच्चा क्या करता है, हाँ मम्मी ठीक है चलो आधे घंटे में मैं पढ़ने बैठ जाऊंगा, ले आता हूँ मैं। मत खेलो, कुछ दिन मत खेलो, कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा। मटर नहीं छीलोगे तो मम्मी थोड़ा सा डांटेंगी, बट पढ़ लो। और मम्मी को बता दो ना यार मम्मी टॉप करने का प्लान है, टॉप करने का प्लान है तो मुझे मटर नहीं छीलने, मुझे भी मार्केट नहीं जाना, थोड़ी देर में चला जाऊंगा। उस काम को टाल सकते हो, पढ़ाई को मत टालो, ठीक है। तीसरा है हमारा मोबाइल स्लॉट की मैक्स टू मैक्स 40 मिनट्स का आप लोग मोबाइल स्लॉट रखो कि मुझे सोशल मीडिया यूज़ करने की, भाई मुझे एडिक्शन है, मैं तो रह ही नहीं सकता रील्स देखे बिना, यूट्यूब शॉर्ट्स देखे बिना, स्नैप भेजे बिना, नहीं तो पता नहीं टकाटक पबजी फ्री फायर फलाना ढिमकाना इतनी ऐप्स भर गई है ना, वो एक घंटा बैठते हैं बस रील्स देखते देखते और वो तीन चार घंटे कहाँ निकल गए पता नहीं चलता। सो, आधा घंटा मैक्स टू मैक्स 40 मिनट्स का mobile slot. Previous year questions मेरा इंपॉर्टेंट पॉइंट है।
This is on what you have to focus more. PYQs, previous year questions पे आपको सबसे ज़्यादा फोकस करना है कि जितने भी इंग्लिश के आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आए हैं वो आप कर लो। बाकी तो मैं यहाँ हूँ, मैराथन्स होंगी, उन मैराथन्स को अटेंड कर लोगे तो भाई मिल जाएगा तुमको बढ़िया स्कोर, गारंटेड मिल जाएगा, क्योंकि सब तो भाई करवा रहे हैं ना हम, तुमको खुद से करने को तो बोल ही नहीं रहे कि भाई तुम लोग दिन रात पढ़ते रहो। मैराथन्स होंगी दो तीन दिन पहले से ही, तो आप लोग उसको अटेंड करो। आपके वन शॉट रिविजन सीरीज चल रही हैं, सब कंटेंट दे रहे हैं, पढ़ना तो तुम्हारा काम है ना भाई, पढ़ तो नहीं सकते तुम्हारे, तुम्हारे जगह आकर ना। सो मेक श्योर कि आप लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करें। सैम्पल पेपर, हमेशा सैम्पल पेपर आपके बोर्ड एग्जाम्स में मिल जाते हैं आपको। आपको बोर्ड के द्वारा यानी कि बोर्ड के थ्रू जो एग्जाम सैम्पल पेपर मिले वो करना है। दूसरा मेरे पास ओसवाल का ऑप्शन है। ओसवाल ओसवाल हमें सैम्पल पेपर्स देते हैं जिसके बहुत बेस्ट लगते हैं मुझे इंग्लिश के मामले में, क्योंकि प्रैक्टिस बहुत अच्छी हो जाती है। ग्रामर में आप लोगों को वो एडवांस लेवल चीज़ें भी देते हैं ताकि इन केस सिंपल आए तो आप लोग ऐसे कर लो, बट एडवांस का भी आइडिया मिल जाता है। ओसवाल का स्पॉन्सर नहीं है भाई, नहीं है, अपने टाइम पे भी सॉल्व करे थे इसीलिए बता रही हूँ, रेकमेंड कर रही हूँ कि ओसवाल के ले सकते हो। नहीं तो एक दो और रेकमेंड करने के लिए मैं आप लोगों को शॉर्ट्स में प्रोवाइड कर दूंगी कि और कहाँ से सैम्पल पेपर PYQs कर सकते हो आप लोग, ठीक है। डिस्ट्रैक्टिंग ऐप्स, पहले तो ये मौज, शेयर चैट, टिकटॉक, टिकटॉक का तो नाम आएगा टकाटक हो गया कुछ, स्नैपचैट, इंस्टाग्राम, कोशिश करो कि इसको हटा दो। एक हफ्ते में किसी की शादी नहीं हो रही, ना ही किसी का बर्थडे आ रहा है, और आ भी रहा है तो उसको फ़ोन करके विश कर दो। ज़रूरी नहीं इतनी लंबी कहानी लिखने, तू तो मेरा भाई है, तू तो ये है, तू तो वो है। उसको पता है उसके भी बोर्ड से, तेरे भी बोर्ड से है, तो पढ़ ले, ये वाला सीन है, पढ़ाई कर लो इस टाइम, ठीक है। स्केड्यूल या फिर study time table, study time table मैं आप लोगों को दे चुकी हूँ। आप लोगों को इंग्लिश को तो रोज़ एक घंटा देना ही है। इंग्लिश को ना लोग बहुत लीनियंट लेते हैं, एंड ट्रस्ट मी मैंने देखा यार इंग्लिश ही तो है, कर लेंगे, एक दिन पहले डाल दे वीडियो मैम, हम लोग देख लेंगे, ख़त्म। मत करूँ। इंग्लिश से ना पर्सनैलिटी, तुम्हारा कॉन्फिडेंस सब कुछ दिखता है, हाईलाइट हो जाता है, पता चल जाता है ऐसे ही कि सामने वाला इंसान कहाँ स्टैंड करता है, ठीक है। एंड मैं ये चीज़ इसीलिए बोल रही हूँ क्योंकि मैं पढ़ाती हूँ, बट मैं पहले पढ़ भी चुकी हूँ। तुम्हारी जैसी थी यार मैं भी, मतलब नॉर्मल पढ़ती थी, ध्यान देती थी, बट थोड़ी सी ना पढ़ाई में ज़्यादा थी, मुझे अच्छा लगता था पढ़ना, तुम लोगों को लगता नहीं है, फ़र्क यहाँ आ रहा है। सो मेक श्योर कि आप लोग क्या करें, अपना एक घंटा डेली इंग्लिश को दे दें।
अब हमारे एग्जाम्स में ना जब भी कोई भी राइटिंग का सेक्शन आता है, बच्चे क्या करते हैं, पॉइंटर्स नहीं बनाते, बिना प्लान के पेपर बना देते हैं, बिना प्लान के पेपर लिखना शुरू कर देते हैं। तो आपके पास पेपर के लिए प्लान होना चाहिए। शुरुआत में पंद्रह मिनट मिलते हैं, वो पंद्रह मिनट ना जन्नत है, तुमको पंद्रह मिनट मिल रहे हैं, उसको यूटिलाइज करो भाई। सात मिनट में अनसीन पैसेज सॉल्व किया, सिर्फ सात मिनट में आपको उसको रीड करना है, बाकी के आठ मिनट पूरा पेपर पढ़ लो, बाकी के आठ मिनट में पूरा पेपर पढ़ लो। और अगर अनसीन पैसेज नहीं समझ आते हैं तो पूरे पंद्रह मिनट में पेपर रीड करो। जो सेक्शन लग रहा है सबसे अच्छा है वो सेक्शन पहले करना है। ये सारी टिप्स और ट्रिक्स एंड में दी जाएंगी, डोंट वरी। अब हमारे ना पैसेजेस ये हैं, डिस्कर्सिव पैसेज आएगा और केस बेस्ड फैक्चुअल पैसेज आएगा, दो पैसेजेस आएंगे। बीस मिनट से ऊपर मत ले लेना, बीस मिनट से ऊपर पैसेज में लिया तो पेपर छूट जाएगा। और आपको क्या करना है, गिन के टोटल टेन पैसेजेस सॉल्व कर लो। पेपर सत्ताईस को है ना, बहुत टाइम है, दस पैसेज सॉल्व कर लो टोटल तब तक में, जितना बता रही हूँ उतना ही कर लोगे ना, स्कोर्स आ जाएंगे। चालीस नंबर का पेपर है यार, इतना तो कर ही लोगे आराम से, इतना तो आराम से कर सकते हो। फॉर्मल लेटर है और पैराग्राफ है, आपके पास चॉइस आती है, बट आंखें बंद करके काम मत करना। आंखें बंद करके बहुत लोग ना सारे क्वेश्चंस कर देते हैं, चॉइस को इग्नोर कर देते हैं, ज़्यादा मार्क्स तो मिलेंगे नहीं, है ना। उल्टा टीचर ये देख लेगा कि तुम लोग कितने बेवकूफ़ हो। तो मेक श्योर कि आप लोग चॉइस को ध्यान से देखें। अगर आप लोगों को फॉर्मल लेटर करना है तो लेटर ऑफ ऑर्डर इंक्वायरी दोनों ही इजी हैं, सेम फॉर्मेट रहता है। पैराग्राफ में आप लोगों को आउटलाइंस दी जाएंगी, आपको बस पॉइंट्स बनाने हैं, आप लोगों को बस पॉइंट्स बनाने हैं। क्या बनाने हैं? पॉइंट्स बनाने हैं। ये हमारी ग्रामर है, ग्रामर के लिए आप लोगों को वन शॉट सीरीज मिल जाएगी। हर वीडियो में आपको प्लेलिस्ट का लिंक ऐड करके दे देंगे, प्लेलिस्ट का लिंक जो है हम ऐड करके दे देंगे आप लोगों को, बस ये चीज़ें करनी है। बहुत आसान है यार, टेंसेस हमारे मॉडल्स, डिटर्मिनर, रिपोर्टेड स्पीच बचपन से करते आगे हूँ मैं। सेवेंथ को भी पढ़ाती हूँ ना, उनको भी पता होता है कि भाई टेंसेस में कौन सा रूल कहाँ लगेगा, किस में क्या वर्ब आएगी। तो तुम लोग तो बहुत बड़े हो, तुम लोग तो एक्चुअल में बहुत ज़्यादा बड़े हो। सो मेक श्योर कि आप लोग गड़बड़ ना करो, ग्रामर की प्रैक्टिस अच्छे से कर लो। दस नंबर कहीं नहीं गंवाने हमको। फर्स्ट फ्लाइट में हमारे चैप्टर से चार हैं हमारे फर्स्ट फ्लाइट में, जिसमें हम लोग सब कुछ कर चुके, पोम्स कर लिए, चैप्टर्स कर लिए, फुटप्रिंट्स विदाउट फीट में हम लोगों ने सब कर लिया, क्या रह गया? कुछ नहीं रहा। मैंने खुद ने कराई है, निकिता मैम ने कराई है, अभी मैराथन होगी, यही चीज़ें कर लो ना तसल्ली से, बहुत कुछ हो जाएगा। आपको बस इन पर ध्यान देना है। अब आपको सिर्फ और सिर्फ इन पर ध्यान देना है। मैराथन होगी हमारी, उसको अटेंड करो, सिक्स आवर्स या फिर सेवन आवर्स की होगी। वन शॉट सीरीज़ आप लोगों को मिल जाएगी, अभी ही शुरू कर रहे हैं almost. P Y Qs, previous year questions पे ज़्यादा ध्यान दीजिए। आधी बारी सैम्पल पेपर से क्वेश्चन उठ कर आ जाता है, बहुत बार हुआ है ऐसा। एक घंटा रोज़ इंग्लिश को दे दो। कोई भी डाउट हो तो हैश टैग डाउट करके मुझसे डाउट आप पूछ सकते हो। दैट्स योर चॉइस कि आप लोग हैश टैग डाउट करके मुझसे डाउट पूछ लें, ठीक है। इतना क्लियर है। कोई भी प्रॉब्लम आए तो यार आप लोग मुझसे पूछ सकते हो। मैंने आपको स्ट्रैटेजी समझा दी है, बट सिर्फ स्ट्रैटेजी काम नहीं करती है। रोज़ का क्या करो तुम्हें ये भी बता देती हूँ। लिटरेचर का एक एक टॉपिक जो है, यानी कि एक चैप्टर को आप लोगों ने वन शॉट सीरीज़ में देखा, 1.5x की स्पीड पे आधे घंटे में कवर कर दिया, ठीक है। उसके बाद ग्रामर का एक टॉपिक उठाया, ग्रामर के एक टॉपिक में से एक्सरसाइजेस करी, आधा घंटा, आधा घंटा आप लोगों ने इसको दे दिया, आधा घंटा आप लोगों ने इसको दे दिया। इतना समझ आ गया तो बहुत अच्छी बात है, नहीं आया तो यार समझने की कोशिश करो। तुम्हारे बोर्ड्स एग्जाम बोर्ड्स हैं, तुम्हारे बोर्ड एग्जाम्स हैं ना। और यार मैं सिर्फ एक चीज़ समझाती हूँ, पिछले बैच को भी एक चीज़ समझाई थी कि practice is the key, practice के बिना कोई काम नहीं चलता। ये हम लोगों ने गूगल से उठाई है जिसमें दी मिसिंग है। तो प्रैक्टिस के बिना तो यार ना मेरा काम चला ना तुम्हारा चलेगा। मैं भी पढ़ी थी तब जाकर मेरे मार्क्स आए ना, मैं नहीं पढ़ी तो यहाँ कैसे खड़ी होती। तो फ़र्क डिसाइड कर लो अभी से कि तुम्हारा फ्यूचर क्या बनाना है तुमको। पास होना है तो ठीक है, कुछ लोगों के गोल सेट होते हैं कि भाई पास ही तो होना है, घर में काम कराए मिल जाएगा मुझे। कुछ लोगों का होता है कि मुझे यहाँ पहुँचना है, अपना नाम बनाना है, तुम कौन हो, तो ये तुम डिसाइड करो कि तुमको करना क्या है। मोटिवेशनल वीडियोस तो तुम्हें मिलती रहेंगी, ठीक है। So good luck for your exams. अभी से तैयारी अच्छे से कर लो, मेक श्योर कि गड़बड़ ना मचाओ। हेल्प चाहिए तो मैं हूँ यहाँ पर, एंड ट्रस्ट मी, अगर मैं कह रही हूँ मैं यहाँ हूँ तो मैं हूँ, आप लोग कांटेक्ट कर सकते हैं। तो बच्चों चलते हैं, मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में जिसमें बढ़िया तरीके से तैयारी करने वाले एग्जाम्स की। Bye bye, take care.